श्रहीदे दिवस के मौके पर रास्थानी जैपूर में अहिन सायात्रो और मौन कारिक्रम फिलहाल जारी है फिलहाल सीधा चुड़ेंगे कारिक्रम की साथ में कई-कई दिनों तक घर के बहार जंगलों में रहे दो वर्ष के लिए जैपूर से आपको निश्काशित भी किया गया आजयत की लड़ाई में रामुजी ने हिलालाल शास्त्री, मानीलाल जी पाणिया, माने किलाल वर्मा, ओमदत्र शास्त्री जैसे कई बड़े-बड़े नेताओं के नित्रतु में काम किया सेनी जी ने वर्ष 942 में सत्या ग्रह अंदोलन में भी भाग लिया, आप महत्मा गांधी जी से मिलने, उनके एहमदाबाद अस्तर आश्रम में भी गए थे सतंता सेनानी वैदर रामुजी सेनी ने गुलामी किसे मुत्त होकर चैन की सांस तथा अपने देश की सिवा कर आज भी स्वें को आप बहुत गौरवन में महसूस करते हैं आपका बहुत बहुत अभिनंदन वन्दन आज के इस शहीद दिवस के समहरों में हम सब देश पक्त और उसके लिए फासी किफंदों पर छूड़िये वाले शहीदों की वो आखरी आवास वो अंतिम आवान गुम हो गया क्या खो गया नहीं कभी नहीं वो तो मौजूद है हमारे रोम रोम में हमारी नस नस में हमारे गाणों में हमारी आत्मा में जमीं के जर्रे जर्रे पर पिखरी हुई यादों को समीखती हुए इस जमीन के एहसानों को अपने माथ्य पर दिनकी तरह लडाते हुए अपने भाव में डूबे हुए हर दफ से इसकी अर्जना करते हुए कांदे के पत-पत जोश और हिमत के साथ आगे पढ़ने की देना हमें देते हैं भारत की आजा और उसी होसले से भारती साधियता का कुश्प खेला इस स्वतक्त की सुर्भी को बसों बरस हो गए उन अनाम शहीदों के उत्सद्ग को आईए हम एक बार फिर नमन करें और हम देख पा रहे हैं मजद पूरी तरह से हमारे गयक गलाकारों के सजा हुआ देश भक्ति के तरा दाने दिखेने के लिए तैयार इस देश की नग्यों में आजादी के गीत जब दाने शुरू किये तब इस देश के हवा में गुहू नगमे गूजने लगे जिसे जबत करने के बावजूद फिरंगी शाशन लोगों के बिलों तक पहुचाने से नहीं रोक पाया वो नगम आज भी हमारे देनों में जिन्दा है